मुझे दो-तीन साथ से मैं प्रॉब्लम हो रही है, मुझे एसिज़िटी होती है, जितना मैं डर रहा था उतना वैसा कुछ है नहीं, नॉर्मल सा ही टेस्ट है, कोई घबडाने वाली चीज़ नहीं मुझे तो कुछ पता ही नहींचला, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होई सड़ृ के दौराने, और अभी मैं टाम को, अभी मैने जूस भी पिया है, औरनार का पानी बी पी रहा हूं। ऐसस जैसा मैंने सोचा था, ऐससा कुछ प्रॉब्लम हुआ नहीं। सरजरी में पूरी तरह से हैपी हूँ पहले में डर्बता था लेकिन मुझे बिल्कु डर्णी लगता संबंदित मुझे जो शिकायत पहले हुआ करती थी सालों से मैं परेशाम था पांच सालों में मुझे एक बार भी नहीं हुई है मेरा नाम राकीश तीवारी है एक्चुली मुझे दो तीन साल से मैं प्रॉड्रम हो रही है मुझे एसिडिटी होती है तो पहले मैंने बहुत सारे डॉक्टर्स को मिला तो उनोंने मुझे बढ़ एंटर सीडिटी को तबा सा दबा देते थे लेकिन मुझे आराम बिल्कुल भ मां पर जगया और उन्होंने मुझे इंडोस्कोपी वेगरा करने के बाद बताया कि आपको एक हाइटल हरनिया है तो आपको इसके लिए उन्होंने का कि या तो इसका कोई हिलाज नहीं है या तो आप मेडिकेशन चलाते रहिए पुरी लाइफ या फिर एक सर्जेरी ओप् को दिखाया और मुझे कोई भी सही सजेशन कहीं से भी नहीं मिला तो हर लोग यहीं बोलते थे कि आप जो है मेडिकेशन लीजिए कुछ साल मलब टालते रहे कि मैं कैसे सही हूंगा मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था मैंने काफी सर्च किया बहुत चीजे मैंने सर्च करी तो आज कलाकेश इसका रहा है यहां परॉब्लम यह है कि अगर इक हमस्किश हूं कर करते हो तो फिर आप उसको को पहुत का लीजिटी होगा उसको तो बरदास्त नहीं कर पाओगे आपको फिर से मेडासिन लेनी ही पड़ेगी मैडिसन आप चोड नहीं सकते है मैं कल यहां पर आया था तो पी-एस टेस्ट के लिए डॉक्र शिहाद ने मुझे बोला पहले तो मैं डर रहा था कि यह कैसे हो पाएगा अली उपर से नाक से पेट में जाती है फिर मैं कैसे खाऊंगा कैसे पिऊंगा बट कल मैंने यह टेस्ट करवाया थोड़ा सा प्रॉब नहीं हुए जब मैं पूरा 24 गंटे होने वाले मुझे रस्पंद्रे में बाकी है के लिकिन मुझे कोई खास प्रॉब्लम नहीं हुए एक बार भी नरी जाने के बाद मुझे वामिट नहीं हुआ या खाने पीने में कोई दिक्कत नहीं हुई थोड़ा सा हां गले मी नहीं हुए जासा कि मैंने फैले भी पुष्ट लिया था कि मेरा जब सर्जरी होगा तो मैं आपको पताऊंगा वास सुबह में आठ बजे करीब मेरी सर्जरी शुरू हुए उप्रॉक्स थ्री आवर्स की सर्जरी थी मुझे तो कुछ पता ही नहीं चला मुझे कोई भी प् जूस भी पिया है नार का पानी भी पी रहा हूं तो आसा जैसा मैंने सोचा थाक सुछ प्रॉब्लम ही खरा लूह हुए अर्वारी öर्हा हूं चल रहाूं टॉइलेट भी खुती जा रहा हूं ओही भी प्रॉब्लम नहीं हुए तो बहुत यही सा मुझे लगा बहुत एज मेरे को तो ऐसा लगी नहीं राथा कि ऐसा कुछ हो पाएगा इतना बड़ा ऑपरेशन में देखके डर रहा था इसके वीडियो जैसा मैसूस कर रहा हूं मुझे लग रहा है कि कुछ हुआ ही नहीं कि बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं हुई बहुत अच्छा रहा मेरे लिए तो डॉक्टर चिराख ठक कर एक भगवान जैसे हो गए तो इनोंने मेरा मेरे लिए बहुत अच्छा कर दिया मैं इतने असालों से परिसान था मैं मेरा ऑप्रेशन हो गया है ओफिली मैं मैं बैटर जिन लोगों को यह प्रॉब्लम है उनको डरना नहीं चाहिए उनको यही सजेशन दूँगा कि आप टॉक्टर चिराख से एक बार मिले जैसा कि मैंने आपको पहले भी बदाया था कि मैं अपने ऑपरेशन के बाद दूस दिनों बाद मैं एक वीडियो पोस्ट करूँगा जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि मुझे कितना अच्छा महिशूस हो रहा है कितना मैं बहतर महिशूस कर रहा हूँ पहले से तो मैं आपको ये बोलना चाहूंगा कि आज पुरे 3 मैने हो गए है.. और मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है मैंने कोई भी मैडिसिन नहीं इसे प्राइटी से रिलेट और मैं जो प्राइटी में नहीं खा पाता हूं जैसे पहले दिन में तीन बार अपना डाइट प्राइट कहना खाता था तो मैंने अब इसको बढ़ा के दिन में पांच या शे बार में खाता हूँ, स्मॉल स्मॉल डाइट लेता हूँ, ताकि मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत अच्छा रहा, डॉक्टर चिराग ठककर में बहुत अच्छा उप्रेशन किया है, जिसमें कोई भी मुझे डाउट नहीं है, और मैं चाहूँगा कि जिसको भी प्रॉब्लम है, इसको भी इग्नोर्ना करें प्रॉब्लम को, डॉक्टर चिराग ठककर से मिलें, ताकि आपकी प्रॉब्लम भी रिज्वन हो सेका। आज मेरी सर्जरी को पांक साल पूरे हो चुके हैं, तो मैंने सुचा कि चलिए, मैं आप लोगों को प्रॉब्लेट हूँ, कि मैं कैसा हूँ, आप बताना चाहूँगा कि मेरी प्रॉब्लम खतम हो चुकी है, मैं में में कुछ सुच थी। मुझे जो शिकायत पहले हुआ करती थी। सालों से मैं परिशान था। पांच सालों में मुझे एक बार भी नहीं हुई। पर्चिराग में बहुत अच्छा गाम किया है। सबसे बड़ी चीज है कि डॉक्टर साहब जो है वो पर्सनली टश में रहते हैं टॉक्टर के टॉक्टर मेरी लाइफ में माँ जि ettin लिंगा घॉक्टर से। मुझे लगते ही नहीं हुई है। कभी भी में उन से कुछWe डिस्कूस कर सकता हुं, अभी प्रॉब्लम से संबने थिकाल, मेंसा कोई प्रॉल्लम है ही नहीं नियाता है और वोग कोदि उपनी तरह से फॉलो उब ले लेते हैं तो बहुत ब़गे बात है को रेग्र क्वालो ब hierarchy तो पान साल के पाद खांगत तो दोक्र का नाम ही पेशन का नाम था बोग्होय कुछ आत अट मैं तो बिलाल जिरागी rains इस डिनेु रोफ रहा वे हुआद जसमे एक आचाओने कि मैं भी देसे, सब्सक्ना हूं जीज एवड़िए जीजिए थी. Thank you.